रूस युक्रेन युद्ध के बीच विद्धवन्श युद्ध लगा तार जारी है जहां दोनों ही देश पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे हैं तो वहीं पश्चिमी मदद के बूते रूस को चुनोती दे रहा युक्रेन भी जबरदस्थ हमले कर चौका रहा है हालकि हत्यारों की कमी के चलते युक्रेन को कई मोर्चों पर भारी नुकसान भी जहिलना पड़ा है हाल ही में अमेरिका की ओर से 61 अरब डॉलर के वार रिलीफ पैकेज के बाद युक्रेन का मनोबल साथवे आस्मान पर है युक्रेन पिछले काफी समय से अमेरिकी मदद की गुहार लगा रहा था युक्रेनी राश्पती यहां तक कह चुके थे कि बिना अमेरिकी मदद के युक्रेन एक दिन के लिए भी रूस के सामने टिक नहीं सकता है तो वहीं अमेरिकी मदद से भढ़के रूस ने आकड़ों के जरिये युक्रेन को मनोवैज्यानिक चोट पहुचाने की कोशिश की है रूसी रक्षा मंतरी सरगेई शोईगू ने मंगलवार को दावा किया कि फरवरी 2022 से अब तक युक्रेन ने करीब 5 लाग सेनिक जंग में गवा दिये है शोईगू ने एक मंतरी स्तरीय बैठक में कहा कि रूसी सेनाए फ्रेंट लाइन पे हैं साथ ही अपने विरोधियों को पीछे धकेल रही है यही वज़ा है कि युक्रेनी सेन एक भारी दबाव छेल रहे हैं और अपना डिफेंस करने की स्थिती में नहीं है इस दोरान रूसी रक्षा मंतरी ने युक्रेन के लिए अमेरिका की ओर से दी जाने वाली 61 अरब डॉलर की सहायता पर भी टिपनी की उन्होंने कहा कि इस कदम का मकसद युक्रेनी सेनाओं के पतन को रोकना है मगर रक्षा मंतरी ने चितावनी दी कि धन का युद के मैदान की स्थिती पर कुछ खास प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि अधिकतर धन अमेरिकी सेन्ने उत्पादन में जाएगा उन्होंने दावा किया कि युक्रेनियन अपने हितों के लिए रूस के साथ लडाई में मर जाएंगे रूस से लडने के लिए युक्रेन को भुक्तान करना अमेरिका की ओर से सीधे रूस से लडने की तुलना में बहतर है इसके अलावा रूसी रक्षा मंत्री ने खुद की स्तिथी के अनुसार अपनी सेनने रण नीती को अपनाने में रूस की रक्षा उत्पादन शम्ता और लचीलेपन की सरहना की उन्होंने कहा कि रक्षा मंत्राले युक्रेन को पश्चमी हत्यारों की आपूर्ती के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले लोजिस्टिक्स के इंद्रो और डीपो पर लंबी दूरी के हमले जारी रखेगा साथ ही रूस ने पश्चमी हत्यारों की स्ट्रेस्टता के मिथक को भी दूर कर दिया है रूसी सेनाओं ने 1000 किलोमीटर के युद्शेत्र में पहल हासिल की है वही मार्च के आखिर से रूस ने युक्रेन के खारकीव पर अपने हम लेवढ़ा दिये है बीते सोमवार को एक रूसी के एच फिफ्टीनाइन मिसाइल ने खारकीव के 250 मीटर उचे टीवी टावर पर हमला किया था इस पर जेलेंस्की ने कहा था कि खारकीव में एक टेलिवीजन टावर पर रूसी मिसाइल हमला युक्रेन के दूसरे सबसे बड़े शहर को डराने के क्रेमलिन के निरंतर प्रयास का हिस्सा था हमले का उदेश आतंक को पूरे शहर में दिखाना और खारकीव के कनेक्शन और सूचना तक पहुँच को सीमित करने का प्रयास करना था हमले करने का है